तो चलो दोस्तों अब क्वेश्चन नंबर फाइव करते हैं। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि given that B C three centimetre दिया हुआ है। चलो बहुत बढ़िया, जो जो दिया है लिख देते हैं। बी सी थ्री सेंटीमीटर दिया, ये four centimetre. Find angle D B C, find angle D B C. चलो ये वाली एंगल निकाल, इस एंगल का find angle tan of D B C. तो चलो मुझे इसका टेन निकालना है, ठीक है। देखो दोस्तों ये चलो इसका टेन निकालना है। ये जो ट्रायंगल है ये इस ट्रायंगल की एंगल है, DBC triangle right angle triangle है, उसमें ये हाइपोटेनियस है, ठीक है। इस राइट एंगल ट्रायंगल का, इस राइट एंगल ट्रायंगल का आ, मुझे इस राइट एंगल ट्रायंगल में इसका टेन निकालना है। टेन होता है ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। ऑपोजिट भी नहीं पता और एडजेसेंट भी नहीं पता, अटक गए। ये एकदम पिछले सम की तरह ही है, जैसे क्वेश्चन नंबर फोर था जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, जो मैंने पिछले वीडियो के लास्ट लेक्चर में कराया था, लास्ट मोमेंट पे करा था, लास्ट सम था हमारे पिछले वीडियो का, और इस वीडियो का जो पहला सम है दोनों सेम है, ठीक है। तो सेम कंसेप्ट पे बेस्ड है, ध्यान देना। तो मुझे इसका डीबीसी का, डीबीसी का मैं टेन नहीं निकाल सकता क्योंकि डीबीसी ट्रायंगल, ये ट्रायंगल का तीनों साइड में से सिर्फ एक ही पता है, तो प्रॉब्लम है। चलो पहले एक बेसिक काम कर लेते हैं। पहले बड़े ट्रायंगल एबीसी को देखो, कितने साइड्स पता है, दो साइड्स पता है, दोनों दो साइड पता है तो पाइथागोरस लगा दो, पाइथागोरस लगाओगे तो एसी आ जाएगा। चलो निकाल लेते हैं। चलो सो पहला स्टेप तो सबका फिक्स है, in right angle triangle ABC सबको लिखना है बरोबर, AC square is equals to A B square plus B C square, ठीक है। A C square equals to four square मतलब सिक्सटीन प्लस नाइन, तो ए सी स्क्वायर आ गया ट्वेंटी फाइव, तो दोस्तों ए सी आ गया फाइव, ए सी आ गया फाइव सेंटीमीटर। लिख देता हूँ डायग्राम में, तो ये देखो ये पूरा आ गया फाइव सेंटीमीटर। अब सर इससे क्या फायदा है हम लोग को, तो इसका निकालना है ये, हाँ फायदा तो नहीं है लेकिन देखते, इसका तो नहीं निकल सकता ना सर, नहीं निकल सकता, क्या करें, पता लगाओ। आप टेन डीबीसी का नहीं निकाल सकते हो, पता लगाओ डीबीसी एंगल किसके इक्वल है, बताओ डीबीसी एंगल किसके इक्वल है, बताओ डीबीसी एंगल किसके इक्वल है, सोचो। देखो देखो ये डीबीसी एक्स है, डीबीसी को मैं एक्स पकड़ता हूं। अगर दोस्तों ये एक्स है तो इस राइट एंगल ट्रायंगल में आप एंगल सम प्रॉपर्टी लगाओगे तो ये, ये और ये, ये तीनों एंगल मिला के 180, उसमें से ये 90, तो बचा कितना, 90 बच गया। तो मतलब ये दोनों मिला के 90 है, वो दो, ये दोनों मिला के 90 है, उसमें से ये x है, तो ये हुआ दोस्तों, ये हुआ 90 माइनस एक्स, बरोबर है, बात सही है, बहुत बढ़िया। अब एक काम करो, बड़े ट्रायंगल पे आ जाओ, बड़े ट्रायंगल पे, इस बड़े ट्रायंगल एबीसी में, इस बड़े ट्रायंगल एबीसी में एंगल सम प्रॉपर्टी लगाओ, है? हाँ, एंगल सम प्रॉपर्टी लगाओ, लगाओ, बताओ ये पूरा कितना है बी, ये पूरा 90 है, बरोबर, ये कितना है, ये 90 माइनस एक्स है, तो ये ऑब्वियसली एक्स होगा। आप एंगल सम प्रॉपर्टी लगा के देखो आ जाएगा। मैं करके दिखाता हूं, मैंने पिछले सम में किया भी हुआ है। ये देखिए, ये देखिए, पहले मैंने इसको डीबीसी को, इसको मैंने एक्स लिया था, इसको एक्स लिया तो ये 90 माइनस एक्स आया एंगल सम प्रॉपर्टी से, और फिर बड़े ट्रायंगल पे एक 90 माइनस एक्स, एक 90 है, तो बचा हुआ एंगल एक्स आ गया था। ये सेम पिछले सम में किया था, आपको चाहिए तो वापस करके दिखाता हूं। चलो पहले इस छोटे वाले ट्रायंगल में दोस्तों, इस छोटे वाले ट्रायंगल में, in triangle, so in triangle DBC, ये छोटे वाले ट्रायंगल एंगल सम प्रॉपर्टी लगाओ, ठीक है। अ, उसके पहले लेट एंगल, लेट अपना, अ, ट्रायंगल को, एंगल को एक्स ले लो। सो मैं, अ, सॉरी, अ, वही लिखना चाहिए था मुझे, हाँ, हम्म, ठीक है, लिख देता हूँ। So I say let angle DBC equals x, ठीक है, इसको एक्स बोल दिया। आप छोटे वाले ट्रायंगल में एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दो, तो मैं कहूंगा एंगल डीबीसी प्लस एंगल ये प्लस एंगल ये, एंगल का नाम क्या है बीडीसी प्लस एंगल सी, इस एंगल सी का तीनों मिला के 180 है, उसमें से ये एक्स है, ये 90 है, तो यहां से एंगल सी बहुत इजीली निकाल सकते हैं। एंगल सी आ जाएगा 90 माइनस एक्स। तो दोस्तों जैसे कि मैंने कहा ये 90 माइनस एक्स आएगा। अब आप बड़े ट्रायंगल में एंगल सम प्रॉपर्टी लगाओ, पहले छोटे में लगाना है फिर बड़े में लगाना है। अब I will say in triangle ABC, in triangle ABC लगा दो। हम कहेंगे कि angle A plus angle B plus angle C equals to 180। Angle A कितना है पता नहीं, बी कितना है पूरा बी 90 है, और सी कितना है 90 माइनस एक्स है। और इसको सॉल्व करोगे 90 90 180, 180 में से 180 गया 0 और माइनस एक्स उधर गया तो प्लस एक्स आएगा, तो वहां से यहां से एंगल ए की वैल्यू आ जाएगी एक्स। आई बात समझ में? तो बहुत बढ़िया। इस, अ, इस एंगल को, इस एंगल को इक्वेशन नंबर 1 देता हूं जो अभी अभी फाइंड आउट किया, और इसको मैं इक्वेशन 2 देता हूं, ये हमारा 2 है। तो पहले पिछले सम में भी वही किया था, छोटे वाले पे एंगल सम प्रॉपर्टी, फिर बड़े वाले पे भी एंगल सम प्रॉपर्टी। ओके, अब मुझे बताओ ये कितना है एक्स, ये एक्स है तो एंगल ए भी तो एक्स है, डीबीसी अगर एक्स है तो एंगल ए भी तो एक्स है। तो अब आ जाओ, मुझे जो फर्स्ट पार्ट निकालना है, मुझे जो फर्स्ट पार्ट निकालना है वो है tan of angle DBC। But मुझे पता है डीबीसी एंगल इक्वल है ए के। डीबीसी एंगल किसके इक्वल है? डीबीसी एंगल इक्वल है ए के दोस्तों, अभी अभी प्रूफ किया। एंगल ए का भी वैल्यू तो एक्स आया था, डीबीसी को हमने एक्स लिया तो एंगल ए की भी वैल्यू एक्स आई थी, बरोबर। तो ये एक्स आ गया, तो ये हमेशा उसके बराबर आता है। तो मैं डीबीसी का टैन निकालने से अच्छा, डीबीसी का टैन निकालने से अच्छा मैं कहूंगा टैन ऑफ एंगल ए, और एंगल ए तो बड़े ट्रायंगल का एंगल है, उसका टैन निकल सकता है ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। तो आंसर आ गया थ्री बाय फोर। ये तुम्हारा फाइनल आंसर है, हो गया। इसका तुम नहीं निकाल सकते थे, कोई बात नहीं, उसका निकालो क्योंकि ये दोनों इक्वल हैं। वैसे आपको डीबीए निकालना है, डीबीए मतलब ये ऊपर। चलो डीबीए एंगल को हाईलाइट करता हूं। ये देखो दोस्तों, आपको ये एंगल, इस एंगल के बारे में बात करना है, इस एंगल का आपको साइन निकालना है। बताओ ये ट्रायंगल जो है, इस ट्रायंगल के आपको तीनों साइड्स पता है क्या? ये जो छोटा ट्रायंगल है बी डी ए, इस ट्रायंगल में एक साइड पता है फोर, ए डी कितना है नहीं पता, और बी डी कितना है वो भी नहीं पता। तो क्या करें? तो इस एंगल के बराबर कौन सी एंगल है वो ढूंढो। ये एंगल किसके इक्वल है पहले बताओ, ये एंगल कितनी है बताओ, बताओ डी बी एंगल कितनी है। इजी है तुम्हारे लिए, कोई बड़ी बात नहीं है, सोचो बताओ। पूरी एंगल बी कितनी है? पूरी एंगल बी 90 है, लिखता हूं मैं। फुल एंगल बी जो है वो 90 है, पूरी एंगल बी 90 है, लेकिन एंगल बी के दो टुकड़े करो, ए बी डी, राइट, मतलब angle D B A, angle D B A plus angle D B C, ये दोनों मिला के 90 है। उसमें से नीचे वाली तो हमने एक्स पकड़ी है, तो D B A angle plus X is equals to 90। तो सीधी बात है एंगल डी बी ए आया 90 माइनस एक्स, बहुत ईजी है। और खुद कॉमन सेंस लगाओ, ये पूरा 90 है, उसमें से ये एक्स है, तो ऊपर वाला ऑब्वियसली 90 माइनस एक्स आएगा। और अगर ये 90 माइनस एक्स है और ये भी तो ऑलरेडी 90 माइनस एक्स ही है, एंगल सी भी तो 90 माइनस एक्स ही है ना, पहले से ही लिखा हुआ है कि एंगल सी भी तो 90 माइनस एक्स है। तो कोई बात नहीं दोस्तों, आपको पता चल गया कि ये एंगल इस एंगल के, एंगल सी के बराबर है, they are equal. तो मैं इसका ट-, इसका साइन निकालूं जो कि नहीं पॉसिबल है, तो इसका साइन निकालो क्योंकि ये दोनों इक्वल हैं। तो लिख देते हैं दोस्तों सेकेंड पार्ट। मुझे सेकेंड पार्ट सॉल्व करना है, मैं बोलूंगा मुझे निकालने को बोला गया साइन ऑफ एंगल डीबीए, लेकिन डीबीए एंगल मेरे को नहीं पता है, डीबीए का साइन नहीं निकल सकता, ये ट्रायंगल में ज्यादा साइड्स पता ही नहीं है। तो डीबीए किसके बराबर है, ए के, तो मैं लिखूंगा ये है साइन एंगल सी, और एंगल सी का साइन क्या होता है, opposite upon opposite upon hypotenuse. तो आंसर आ जाएगा थ्री अपॉन फाइव।
हो गया। I hope you got this. चलो नेक्स्ट सम करते हैं। सो, पिछला सम भी बेसिकली वही था, व्हाइट पार्ट पाइथागोरस, फिर अपन ने एक्स लेके छोटे ट्रायंगल पे एंगल सम प्रॉपर्टी, यहाँ पे भी वही किया था। फिर ऑरेंज पार्ट में हमने बड़े ट्रायंगल पे एंगल सम प्रॉपर्टी, और फिर हमने ब्लू से बाकी काम कर लिया था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6। ये क्वेश्चन में कह रहा है कि एक ट्रायंगल है एबीसी जिसके दो साइड्स इक्वल है। चलो बना देते हैं। देखो इधर आइसोसेलेस ट्रायंगल बोल रहा है, एक ट्रायंगल है एबीसी, ठीक है, और इस ट्रायंगल में एबी और एसी इक्वल दे रहा है, ये भी 15 है और ये भी 15 है, और बीसी 18 दे रहा है। बोलते हैं फाइंड कॉस एंगल एबीसी, मुझे कॉस निकालना है इसका, मुझे इसका कॉस निकालना है, want to find the cos of this, ठीक है। पहले तो ये एंगल कोई राइट एंगल ट्रायंगल की है क्या? नहीं, कॉस निकालने के लिए राइट एंगल ट्रायंगल चाहिए, यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल नहीं है, तो ऑब्वियसली हम यहाँ से कंस्ट्रक्शन लेंगे, बरोबर। ये है पॉइंट डी। बताओ ये कौन सा ट्रायंगल है? आइसोसेलेस ट्रायंगल है। और सिखाया था आइसोसेलेस ट्रायंगल के चैप्टर में, पहला पहला पॉइंट यही सिखाया था कि आइसोसेलेस ट्रायंगल में जो परपेंडिकुलर होता है वर्टिकल एंगल से, जो हमारे वर्टिकल एंगल से परपेंडिकुलर आता है, वो बेस को बाइसेक्ट करता है। मतलब आपको पता है कि ये पूरा 18 है, तो दोस्तों ये पूरा 9 है और ये भी 9 है। बहुत लोग पूछेंगे क्वेश्चन में थोड़ी बोला है कि ये बाइसेक्ट कर रहा है, आपने तो परपेंडिकुलर ड्रॉ किया था। अरे आइसोसेलेस ट्रायंगल का प्रॉपर्टी है कि अगर परपेंडिकुलर आया है तो वो बेस को बाइसेक्ट करता है। वर्टिकल एंगल से तुमने परपेंडिकुलर निकाला है तो वो बेस को बाइसेक्ट करेगा, ठीक है। तो मैं लिख रहा हूं, मैं लिख रहा हूं इन आइसोसेलेस ट्रायंगल एबीसी, ठीक है, in isosceles triangle ABC, I can say कि AD is perpendicular to BC, therefore AD bisects BC, ठीक है। आइसोसेलेस ट्रायंगल है इसीलिए तो जो परपेंडिकुलर आया है वो बेस को बाइसेक्ट भी करेगा। And therefore I can say that BD is half of BC, that means BD will be half of 18, that means BD will be 9 centimeter. चलो अब क्योंकि ये राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल में हम लोगों को हमें इसका कॉस निकालना है। कॉस क्या होता है? एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस। तो चलो हो गया। तो अब हमें निकालना था कॉस एंगल ए बी सी, तो वही बात हो गई, ए बी डी बोलो या ए बी सी बोलो, ठीक है। सो ए बी डी क्या होगा? It will be adjacent, adjacent side होगा 9, adjacent side upon hypotenuse side. Adjacent is 9 upon 15 which is 3 upon 5.
इजी, ठीक है दोस्तों। चलो let's go ahead, let's go ahead to the next sum. So इस क्वेश्चन में कह रहा है कि in this, uh, in the figure given below ABC is an isosceles triangle. Wow, वापस आइसोसेलेस ट्रायंगल आया हुआ है, पिछले सम में भी आइसोसेलेस था। और आइसोसेलेस ट्रायंगल की प्रॉपर्टी है कि वर्टिकल एंगल से परपेंडिकुलर ड्रॉ किया तो बेस को बाइसेक्ट करता है, बेस को इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। चलो क्या दिया है, ये फाइव दिया, ये फाइव दिया और ये पूरा एट दिया हुआ है। लिख देते हैं दोस्तों क्या क्या दिया है। ये फाइव सेंटीमीटर है और ये भी फाइव सेंटीमीटर है और ये पूरा एट है, ठीक है। और यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल नहीं है तो क्यों ना हम यहाँ से कंस्ट्रक्शन ले लें और इसको ड्रॉ करें, ठीक है। और इस पॉइंट का नाम दे देते हैं डी। ओके, इस पॉइंट का नाम दे दिया डी। ये फाइव है, ये फाइव है और ये एट है। अगर ये एट है और ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, आइसोसेलेस ट्रायंगल में जो परपेंडिकुलर आता है तो बेस को बाइसेक्ट करता है, तो ये भी फोर हुआ और ये भी फोर हुआ। करेक्ट है, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे दोस्तों। चलो चालू करते हैं। अब हम लोगों को निकालना है, पहले तो ये राइट एंगल ट्रायंगल देखो, क्या नाम है, ए डी बी। इस राइट एंगल ट्रायंगल में पाइथागोरस लगा दो। पहले तो राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है, उसके दो साइड्स पता है, तो तीसरा साइड निकाल लेते हैं। In right angle triangle A B D by Pythagoras theorem I can say A B square is equals to A D square plus B D square. Okay, A B square is five, five का स्क्वायर हो जाएगा twenty five, A D is four जो कि हो जाएगा, नहीं ए डी तो ढूंढना है दोस्तों, ए डी तो ढूंढना है, ए डी तो ढूंढना है, तो ए डी को सेम रखेंगे और बी डी स्क्वायर मतलब ये हो गया नाइन, ठीक है। तो ए डी स्क्वायर आया आपको सिक्सटीन, तो आपके पास ए डी आ गया फोर सेंटीमीटर, ठीक है। और आप चाहो तो इसके ऊपर का मसाला ऐड कर लो कि in isosceles triangle A B C, A D is perpendicular to B C, therefore A D bisects B C, ठीक है। और फिर बी डी को फोर बोल दो, मैंने अभी आपको डायरेक्ट बता दिया, ठीक है। जैसे हमने पिछले सम में लिखा था, ये चीज आप वापस लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। चलो अब हम निकालते हैं क्या क्या निकालना है। We have to find sine B, ठीक है। मुझे बी एंगल की साइन निकालनी है, तो बहुत आसान है, मैं डायरेक्टली लिख देता हूँ साइन बी। साइन बी मतलब ये एंगल बी है, साइन बी मतलब ऑपोजिट, जो कि हमने अभी भी निकाला थ्री, ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस, तो थ्री अपॉन फाइव, तो इसका आंसर आ गया थ्री अपॉन फाइव। चलो टेन सी निकालना है, इसका टेन निकालना है, टेन मतलब opposite upon adjacent, so opposite है थ्री, एडजेसेंट है फोर, तो थ्री बाय फोर। अब मुझे निकालना है sine square B plus cos square B, ठीक है। बताओ साइन बी क्या है, मुझे फाइंड करना है थर्ड पार्ट, मुझे फाइंड करना है sine square B plus cos square B. चलो दोस्तों साइन बी निकालते हैं। साइन बी होता है three upon five, so it will be three upon five का स्क्वायर प्लस कॉस बी होता है फोर अपॉन फाइव, तो फोर अपॉन फाइव का square. So nine by twenty five plus sixteen by twenty five which is twenty five by twenty five and the answer is one. Okay, बहुत easy. And we have to find in the fourth part Tan C minus cot B. चलो टेन सी क्या होता है, सी का टेन निकालो, सी का टेन निकालो, अपोजिट अपॉन एच से थ्री बाई फोर पहले ही निकाला था, तो three by four minus cot B, इसका कॉट निकालो, कॉट होता है एडजेसेंट अपॉन अपोजिट, एडजेसेंट क्या है बी का फोर और अपोजिट क्या है three, so it will be four by three. चलो क्रॉस कर लो, nine minus sixteen by twelve, answer आ गया minus minus seven by twelve. Okay, not a great sum, बहुत ही ज़्यादा आसान सम था, आइसोसेलेस ट्रायंगल का नॉलेज यूज कर रहा था। चलो in triangle ABC angle B जो है वो 90 डिग्री है, बहुत बढ़िया। So in triangle ABC angle B जो है 90 डिग्री है, बना लेता हूं एक राइट एंगल ट्रायंगल एबीसी, ठीक है, और इसमें एबीसी में बी वाला एंगल 90 है और हमें बोला है C A B angle X है, okay, C A B angle को एक्स के लिए बोला, और हमें दिया हुआ है टेन एक्स की value three by four, very good, tan x की वैल्यू थ्री बाई फोर दिया है दोस्तों, टेन एक्स की वैल्यू थ्री बाई फोर दिया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, लिख देता हूँ, यहीं से हमारा सम चालू होगा। टेन एक्स की वैल्यू दी हुई है थ्री बाई फोर, ठीक है, सबको पता है कि बी सी दिया हुआ है फिफ्टीन और हमें ए बी और ए सी निकालना है, ए बी और ए बी और ए सी दोनों साइड्स निकालनी है, कोई बात नहीं, जो दिया है उससे चालू करते हैं। हमें दिया है tan x three by four, diagram में बताओ टेन एक्स क्या होगा, डायग्राम में बताओ टेन एक्स क्या होगा, टेन एक्स क्या होगा, टेन होता है opposite side upon adjacent side, मतलब B C upon A B, तो हम लिखेंगे it is B C upon A B which is three by four. अब बी सी का वैल्यू हमें पता है पहले से ही fifteen, fifteen upon A B is equals to three by four, तो यहाँ से ए बी इधर आ गया फोर मल्टीप्लाई में और थ्री डिवाइड में, तो ए बी आ गया fifteen into four upon three, three one ज़ा थ्री फाइव ज़ा, ठीक है, तो दोस्तों ए बी आ गया ट्वेंटी सेंटीमीटर, ए बी आ गया ट्वेंटी सेंटीमीटर, और हम लोग को अभी ए सी निकालना है, तो दो साइड पता है तो तीसरा निकाल ही सकते हैं, कैसे निकालें, ठीक है, पाइथागोरस लगा देते हैं। चलो, so in, in right angle triangle A B C by Pythagoras theorem A C square equals to A B square plus B C square, ठीक है, A C square equals to A B कितना है ट्वेंटी, ट्वेंटी का स्क्वायर हो जाएगा फोर हंड्रेड प्लस फिफ्टीन, फिफ्टीन का स्क्वायर हो जाएगा टू ट्वेंटी फाइव, तो ए सी का स्क्वायर आ जाएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव, तो ए सी आ जाएगा रूट ऑफ सिक्स ट्वेंटी फाइव और ए सी आ जाएगा ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। क्लियर है दोस्तों, राइट? सो यहाँ पे ए सी आ गया ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, ग्रेट, निकाल लिया अपन ने। तो बेसिकली हमें ये दिया था और इसी को यूज कर लिया अपन ने।
Next question, question number 9, ठीक है, सही है। तो find the, uh, use, uh, using the measurements given the following figure, find the value of sin phi and tan theta. Sin tan theta दिख रहा है, ठीक है, sin phi दिख रहा है, हाँ, ये sin, ये इस, इस सिंबल को phi बोलते हैं, uh, ठीक है, phi, ठीक है, it's not pi, P H I, uh, P I नहीं है, पाई नहीं है, it's P H I, phi, ठीक है, या जो भी आपको नाम बोलना है बोल दो, तरबूज बोल, जो, I mean जो भी बोलना है बोल दो, ठीक है। साइन अपन बोलेंगे phi, F I V E नहीं, फाई नहीं, फाई, ठीक है, फाई, पाई नहीं, फाई, ठीक है। एनीवेज टेन फाई निकालना है, निकालते हैं। तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है, इस राइट एंगल ट्रायंगल में पहले पाइथागोरस लगा दो, क्योंकि दो साइड पता है, तीसरा निकालना है। तो आपको बताइए ना तीसरा कितना आएगा, फाइव आएगा ना, फाइव, ठीक है, तो फाइव ही आएगा, फिर भी लगा देते हैं यार। चलो इन ट्रायंगल एबीसी, चलो नहीं तो पहले पूरा सम एक्सप्लेन कर देता हूँ दोस्तों। पहले इस ट्रायंगल में पाइथागोरस लगाएंगे, पाइथागोरस लगाएंगे तो हम लोग को सी डी मिल जाएगा फाइव, सी डी मिल जाएगा फाइव। और, और पूछा क्या है, साइन फाइव पूछा है। साइन फाइव होता है opposite upon hypotenuse, opposite upon hypotenuse मतलब इसका आंसर, इसका आंसर आ गया फाइव अपॉन थर्टी, ठीक है, ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेनस। अभी क्या निकालना है, अभी निकालना है tan theta, theta tan theta क्या होता है, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट। लेकिन दोस्तों ये राइट एंगल ट्रायंगल नहीं है, ये right, right, right angle triangle ही नहीं है। इसको राइट, यहाँ पे पहले राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि राइट एंगल ट्रायंगल बन जाए। तो पहले आपको यहां से डी से एक डी से आपको एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना पड़ेगा ए बी पे, और इसका नाम रख दिया अपन ने ई। तो पहला सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो यहाँ पे लिखना है वो ये है दोस्तों कंस्ट्रक्शन में कि draw, draw DE which is perpendicular, DE बनाओ जो परपेंडिकुलर है ए बी को, ठीक है, ये काम जरूरी है। अब अगर टेन थीटा निकालोगे तो ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट करोगे, ठीक है, कैसे निकालेंगे चलो देखते हैं। ये पूरा कितना है, पूरा, पूरा ए बी कितना है, पूरा ए बी 14 है। अब ये वाला देखो, ये जो B C D, B C D E है, ये भी 90 है, ये भी 90 है, ये भी 90 है, तो चौथा भी 90 होगा। मतलब ये एक रेक्टेंगल है, ये एक रेक्टेंगल है, तो ये इसका फ-, ये जो 5 सेंटीमीटर है यहाँ पे, ये भी तो 5 ही होगा, है ना, यहाँ पे ये भी तो 5 होगा, ये 5 है तो ये भी 5 होगा, क्योंकि रेक्टेंगल के ऑपोजिट साइड्स इक्वल होते हैं। और अगर ये 5 है तो ये पूरा 14 में से 5 चला गया तो ये 9 आया, ठीक है, 9 आया। और पूरा रेक्टेंगल है तो ऑपोजिट साइड्स इक्वल है, ये 12 तो ये भी तो 12 हुआ। और अब हम tan theta लगाएंगे ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट, मतलब 12 अपॉन 9, तो इसका आंसर आ जाएगा 12 अपॉन 9 which is 4 by 3।
आ रही बात समझ में? और फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो गया। सेकेंड पार्ट में बाद में करते हैं, पहले फर्स्ट पार्ट को पूरा अच्छे से लिखते हैं। चलो पहले आपने कंस्ट्रक्शन ले लिया, वो अपनी जगह पे सही बात है। अब पहले इस पे पाइथागोरस लगा दो, इन ट्राइंगल BCD, तो in triangle BCD, in triangle BCD Pythagoras theorem लगाएँगे। We will say BD square is equals to BD square equals to BC, uh, DC square plus BC square, BC square plus CD square. BD is 13, 13 का स्क्वायर होता है 169 एंड BC is 12, 12 का स्क्वायर होता है 144 प्लस CD square. तो दोस्तों CD square की वैल्यू आ गई 25 और जहां से CD आ गया 5। Okay, so this is 5, got it, complete. Now as you know BCDE is rectangle. Now since, since या डायरेक्टली बोल सकते हैं, डायरेक्टली बोल सकते हैं दोस्तों, डायरेक्टली बोल सकते हैं। Now we can say, now, uh, जितना CD है उतना ही EB है, ठीक है। आई से जो BE side है, BE ये वाली, ये वाली, ये वाली CD के बराबर है। BE is equals to CD और दोनों 5 सेंटीमीटर होंगे, बराबर। क्यों? Opposite sides of rectangle, opposite sides of rectangle है, इसलिए ये दोनों इक्वल है। और BE आ गया 5, ठीक है। लेकिन हमें तो AE चाहिए ना, AE चाहिए, तो क्या होगा, देयरफॉर AE जो होगा, जो AE होगा वो होगा 14 माइनस 5, मतलब AB में से BE minus करो, AB है 14, उसमें से BE है 5, तो AE आ गया 9 सेंटीमीटर, ये आपका 9 सेंटीमीटर आ गया। अब ये 12 है BC, तो D भी तो 12 होगा। Also I can say also, also ये जो DE है, ये जो DE है वो हमारे BC के बराबर है, जो DE है वो BC के बराबर है और दोनों इक्वल्स टू 12 सेंटीमीटर है। क्यों? Opposite sides of, of rectangle, rectangle के ऑपोजिट साइड्स। तो चलो सारा काम हो गया, ये 12 तो ये भी 12, ये 5 तो ये भी 5, और ये पूरा 14 है, उसमें से ये 5 है तो ये 9। अब हम सम चालू करते हैं। क्या पूछा है फर्स्ट पार्ट में? फर्स्ट पार्ट में पूछा है, पहले पार्ट में पूछा है what is sine phi. Sine phi is opposite side upon hypotenuse, so opposite is 5, uh, CD upon hypotenuse is BD, ठीक है, which is 5 upon 13. Now second part, no not second part, first part का ही सेकंड पार्ट, फर्स्ट का ही सेकंड बी हमें निकालना है, हमें निकालना है tan थीटा। tan theta क्या होता है? tan theta होता है DE upon AE, opposite side upon adjacent side, DE upon AE, ठीक है। और DE की वैल्यू तो आपको पता ही है 12, 12 अपॉन 9, राइट। सो यहां से वैल्यू आ जाएगी दोस्तों, यहाँ से वैल्यू हो जाएगी कि it is, uh, it is, uh, tan theta is twelve upon nine which is four upon three, ठीक है, दैट्स इट। चलो कंप्लीट हो गया। नाउ, नाउ अब क्या करें, अब, अब write an expression for AD in terms of theta. आपको एडी दिख रहा है, एडी मुझे तो नहीं दिख रहा, ये रहा एडी। एडी निकालना है, लेकिन एडी का एक्सप्रेशन निकालना है, मतलब एडी की वैल्यू निकालनी है। और एडी कौन है, हाइपोटेनस है, ठीक है। हम चाहें तो ये 9 है, ये 12 है, पाइथागोरस लगा के हम एडी निकाल सकते हैं, लेकिन एडी का वैल्यू नहीं पूछा है दोस्तों। हमें बोला है write an expression for AD in terms of theta. Theta के टर्म्स में एडी का आना चाहिए, मतलब एडी के वैल्यू में थीटा आना चाहिए। चलो ये थीटा है ना, और एडी हाइपोटेनस है। हाइपोटेनस में, हाइपोटेनस किसके sine theta, cos theta, tan किसमें आता है? Sine, cos, tan, sec, cosec, cot किसमें आता है? साइन में आता है, कॉस में आता है, हम्म, टैन में नहीं आता, तो टैन काम का नहीं है। सेक काम का है, कोसेक काम का है, कॉट काम का नहीं है। तो कोई भी एक लगा दो, साइन लगाओ, कॉस लगाओ, जो आपको चाहिए लगा दो, आंसर सही आएगा, ठीक है। मल्टीपल आंसर्स हो सकते हैं। तो चलो मैं लिखता हूँ। सो मैं लिखूंगा, यहाँ पे मैं साइन लगा देता हूँ। चलो तो मैं लिखूंगा sine theta, sine theta is opposite, opposite मतलब डीई अपॉन हाइपोटेनस मतलब एडी, और हमें एडी की वैल्यू चाहिए थी, देखो एडी यहाँ पे आ गया। साइन थीटा वैसे ही रखो और डीई का वैल्यू आप लिखो 12 अपॉन एडी, ठीक है। अभी एडी इधर लेके आओ और साइन थीटा को उधर भेज दो, तो एडी आ गया 12 अपॉन साइन थीटा, आंसर आ गया। इसको आप चाहो तो 1 अपॉन साइन थीटा को कोसेक थीटा भी लिख सकते हो, तो ये भी आंसर चलेगा और ये भी आंसर चलेगा। आप 12 अपॉन साइन थीटा लिख दो वो भी चलेगा, AD is 12 upon sine theta, और you can say 12 1 upon sine theta को कोसेक थीटा भी लिख सकते हैं। 1 upon sine theta is cosec theta, ठीक है। दैट्स इट दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट सम था और अच्छा सम था। क्वेश्चन नंबर 10 क्या फाइंड करना है? In the given figure BC is 15 और sine B is four by five. Very good, very good. ऐसा सम पिछला भी किया था, sine B is four by five, इसी को यूज करेंगे दोस्तों। हम लोग को दिया हुआ है, हाँ हम लोग को दिया हुआ है sine B is four upon five, ठीक है। डायग्राम में देखो साइन बी क्या होगा, calculate the measurements of A B and A C. चलो इसमें ए बी ए सी निकालना है। चलो साइन बी दिया हुआ है, इसका साइन दिया हुआ है, साइन होता है ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेनस, मतलब ए सी अपॉन ए बी। तो मैं लिखता हूं A C upon A B is four upon five. अब ना मुझे ए सी की वैल्यू पता है, ना मुझे ए बी का वैल्यू पता है, नहीं पता, तो कोई बात नहीं। तो यहां पे रेशो आ गया, तो यहां पे लेंगे let the, let the common multiple, let the common multiple be x. तो यहां से ए सी आ गया दोस्तों फोर एक्स, ठीक है, और ए बी आ गया दोस्तों फाइव एक्स।
चलो बहुत बढ़िया, आपको पता चल गया कि ये है फोर एक्स और ये है फाइव एक्स। चलो इस राइट एंगल ट्रायंगल पे पाइथागोरस लगा देते हैं, ये हमारा जो A B C right angle triangle है लगा देते हैं। So by will say in right angle triangle A B C, A B C triangle में ए बी सी ट्रायंगल पाइथागोरस लगा दो। By Pythagoras theorem A B square is equals to A C square plus B C square. ठीक है, ए बी कितना है, ए बी है फाइव एक्स, फाइव एक्स का स्क्वायर हो जाएगा twenty five x square. A C है हमारा फोर एक्स, फोर एक्स का स्क्वायर हो जाएगा sixteen x square plus B C हमारा फिफ्टीन है जो कि टू ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर में से सिक्सटीन एक्स स्क्वायर माइनस करेंगे तो nine x square equals to two twenty five आएगा। X square equals to two twenty five upon nine आएगा। नाइन टू ज़ा एटीन होता है, राइट, नाइन टू ज़ा एटीन होता है और फाइव आ गया, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू ट्वेंटी फाइव आ गई, मतलब एक्स की वैल्यू दोस्तों फाइव आ गई। अगर एक्स की वैल्यू फाइव है तो ए सी हुआ, देयरफॉर अगर एक्स की वैल्यू फाइव है तो ए सी तो हमारा फोर एक्स था, तो ए सी का वैल्यू आ गया फोर इंटू फाइव मतलब ट्वेंटी, और इवन ए बी जो है, ए बी तो जो हमारा वो फाइव इंटू एक्स था, तो हमारा ए बी भी तो फाइव इंटू फाइव मतलब ए बी भी तो ट्वेंटी फाइव हो गया ना। ठीक है, तो मिल गए हम लोग को ए सी और ए बी, मिल गया हम लोगों को कि ये है five into five twenty five और ये है फोर इंटू फाइव ट्वेंटी, क्योंकि एक्स की वैल्यू मिल गई, पाइथागोरस लगा के एक्स की वैल्यू मिल गई, मिल गया, फर्स्ट पार्ट खत्म हो गया। Now, now, now we have to find if angle, if tan of angle ADC, have you seen ADC? Yeah, this is, this is, this is, uh, tan ADC, this is ADC. इस एंगल का tan दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, इस एंगल, इस का tan दिया हुआ है वन। Calculate C D N, uh, C D भी निकालना है और ए डी भी निकालना है। ठीक है, again the same thing, all entire sum again, पूरा सम वापस। ठीक है, करते हैं। चलो let me choose another colour for you ताकि डिफरेंशिएट कर सको। कुछ भी एक्चुअली डिफरेंशिएट करने को नहीं है। Let's start. मुझे दिया हुआ है tan of angle A D C is one, तो मैंने कहा tan क्या होता है, tan होता है opposite side upon adjacent side, opposite side upon adjacent side मतलब A C upon C D. So I can say this is AC upon CD which is 1, और AC is a, AC is a 20, अभी अभी निकाला था, AC is 20 and CD I don't know equals to 1, तो यहाँ से CD आ गया 20 सेंटीमीटर, है कि नहीं, CD इधर चला गया 20 अपॉन 1 20, तो CD 20 centimetre आ गया दोस्तों, ये भी 20 आया। ओके, अब इस राइट एंगल ट्राइंगल में ये 20 सेंटीमीटर आ गया, ये 20 है, ये 20 है, तो अभी ये निकालना है, तो आप 10 पाइथागोरस लगा दो दोस्तों, आंसर आ जाएगा। ठीक है, पाइथागोरस लगा दो। तो I say, so I write it down this as, so now in, in right angle triangle ACD, in right angle triangle ACD by, ठीक है, Pythagoras theorem, I can say AD square, AD square is equals to AC square plus CD square. Okay, AD कितना है? AD, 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 AD तो ढूंढना है, AD ढूंढना है, ठीक है। So let me keep AD same. AC कितना है? AC four hundred, uh, twenty है, 20 का स्क्वायर हो जाएगा 400, और इवन CD भी 20 है, ये भी हो जाएगा 400, ठीक है। तो AD square हो जाएगा 800, AD square आ गया 800। अब थोड़ा कंटिन्यू करते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा इसको कंटिन्यू करते हैं। AD 800 है तो AD हो गया रूट ऑफ 800, जिसको हम लिख सकते हैं, अ, 400 इंटू टू। तो दोस्तों AD आ गया 20 रूट टू सेंटीमीटर, और रूट टू की जगह पे चाहिए तो 1.414 डब्ल्यू करके आंसर निकाल लो, but this is what the exact answer is. ठीक है, आप चाहो तो इसको आगे लिख सकते हो, AD is 20 into 1.414 and AD की वैल्यू आपको 28.28 सेंटीमीटर अप्रोक्सीमेटली आ जाएगी। चल, वेरी इजी सा। Next question number 11। The question says sine A plus cosec A की वैल्यू 2 है। अगर sine A plus cosec A 2 है तो sine square A plus cosec square A क्या होगा? वीडियो पॉज करो और खुद ट्राई करो, it is very easy, but बहुत बहुत सारे बच्चे इसका आंसर गलत देते हैं, थोड़ा सा ट्रिकी है। I mean fundamentals अच्छे हैं तो ईजी है। चलो लेट मी टेल यू, बहुत आसान सा। तो हमें पता है कि sine A plus cosec A की वैल्यू 2 है, और मुझे sine square A plus cosec square A चाहिए, तो मैं स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड्स करूंगा, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड्स। इससे क्या होगा कि हमारे पास आएगा sine A plus cosec A the whole square is equal to 2 का स्क्वायर 4, ठीक है ना, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड्स कर लिया। अब बताओ A plus B whole square क्या होता है? इसको एक्सपांड करके तीन टर्म्स आएंगे, A square plus B square plus two A B. यही गलती होती है। A square sine square A plus B square cosec square A plus two into sine A into cosec A is equals to 4, बरोबर है, यहां तक ठीक है। Sine square A plus cosec square A की वैल्यू तो हमें चाहिए, तो I keep this as it is, sine square A plus cosec square A I keep it as it is plus 2 sine A को I write same sine A, cosec को लिखूंगा 1 अपॉन साइन ए, ठीक है। इससे क्या हो जाएगा, sine A sine A cancel हो जाएगा, तो sine square A plus cosec square A plus two is equals to four, two उधर चला गया तो दोस्तों sine square A plus cosec square A is equal to four minus two which is two. चलो दोस्तों done, sine square A plus cosec square A का वैल्यू टू आ गया। बस इसमें गलती ये होती है कि लोग बोलते हैं कि सर इसका स्क्वायर ही पूछा है तो उसका आंसर होगा फोर, बट इसका स्क्वायर ये थोड़ी होता है। Sine A plus cosec A का स्क्वायर होता है sine square A plus cosec square A plus two sine A cosec A. और इसको कैसे निपटाया, sine A into cosec A को, कोसेक तो साइन का रेसिप्रोकल है, उसको वन अपॉन साइन लिख दिया और कैंसिल। ओके चलो same similar sum, tan A plus cot A दिया है और tan square A plus cot square A पूछा है। वेरी इजी, अब मिस्टेक नहीं होना चाहिए। You can not say the answer is 25, no. चलो what we do, so will write tan A plus cot A is 5, squaring on both sides, so it will be tan A plus cot A the whole square is equals to 25। खोल दो इसको, tan square A plus cot square A plus 2 tan A cot A is equals to 25। अब हमें tan square A plus cot square A तो चाहिए, प्लस 2 tan A को सेम रखो और cot A लिखो 1 अपॉन tan A। सही बात कह रहा हूँ ना, कॉट क्या होता है 1 अपॉन tan, ठीक है, बहुत ज़्यादा आसान है, ये कैंसिल हो गया, ठीक है। और देखो tan square A plus cot square A plus two is equals to twenty five, plus two उधर जाएगा, सो आंसर आ गया tan square A plus cot square A is equals to 23। I hope this is very clear. काफ़ी सिमिलर काइंड ऑफ सम्स थे। चलो will try this, ठीक है, ये भी बहुत अच्छा सम है, हम्म, काफ़ी अच्छा लगता है, इसको ट्राई कर देते हैं। क्वेश्चन में ये दिया हुआ है एंड फाइंड पूछा है, कोई बात नहीं, क्या दिया हुआ है ध्यान से देखो। क्वेश्चन में दिया है 4 sine theta is equals to 3 cos theta. क्या कर सकते हैं दोस्तों, आ, ठीक है, 4 sine theta equals to 3 cos theta, क्या कर सकते हैं बताओ। और जस्ट टाइम देख रहा था कितना हुआ। चलो आ, तो यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री टर्म्स है, तो ट्रिग्नोमेट्री के टर्म्स साथ में लेते हैं और नंबर्स को एक तरफ भेज देते हैं। तो मैं ये 4 को उधर भेज दूँगा और ये कॉस थीटा को इधर लेके आऊँगा। तो बताओ sine theta upon cos theta और यहाँ पे 3 अपॉन फोर, ठीक है। Sine theta upon cos theta क्या होता है, if anybody knows what is sine theta upon cos theta, Do you know what is sine theta upon cos theta? Yes, you should know. Sin theta upon cos theta is tan theta. याद रखना, sin theta upon cos theta होता है tan theta, which is three by four. तो बेसिकली आपको tan theta three by four दिया हुआ है। दे मेंट टू, उन्होंने ये दिया हुआ है, ठीक है, बट ये बेसिकली इसमें कन्वर्ट करना है। साइन अपॉन कॉस टेन हो जाता है, तो उसने बेसिकली tan theta दिया है थ्री बाय फोर, ठीक है। He wanted to give you tan theta three by four. What he did is he gave you 4 sin theta equals to 3 cos theta. You just had to take the trigonometric terms together and the numbers on the other side. Once you do this, you get it. ठीक है, tan theta three by four मिला। Now find the value of sin theta cos theta. Okay, क्योंकि आपको ये tan theta three by four पता है, तो आपको सम्स याद है जिसमें 3 स्टेप्स था, राइट एंगल ट्रायंगल बनाओ, रेशियो लिखो एंड then common multiple लेके पाइथागोरस लगा दो, वही करना है। So let me draw a triangle for you guys. So let me draw a triangle. Okay, so I am drawing a triangle, triangle ABC, ठीक है, इसमें ये एंगल को थीटा बोल दिया। एंड now tan theta क्या होगा? tan theta होगा AB upon BC, opposite side upon adjacent side. So I'm gonna say AB upon BC, which is three by four. Let the common multiple be x, let the common multiple be x. So AB is gonna be 3x and BC is gonna be 4x. So AB is a 3x and this is 4x. Now can we apply Pythagoras here? In triangle ABC, can we apply Pythagoras? Yes, of course. In right angle triangle ABC, let's apply Pythagoras theorem and get the values of, get the values of all of these. चालू करते हैं। So what do we do? लगा तो Pythagoras. So we say AC square is equals to AB square plus BC square. AC square I don't know. AB is 9x square, BC is 16, BC square is 16x square, right? इसका square और इसका square. So directly I get 25x square, and if I take square root I get 5x. Congratulations, you got this as 5x. Now आपको तीनों sides पता है, आपको तीनों sides पता है। Now one by one you can write the answers, ठीक है, one by one. Let's try, let's try to solve this. Okay, the first thing they have asked is sin theta. ठीक है, sin theta क्या होगा? Sin theta होगा opposite side upon adjacent side, oh, sorry, opposite side upon hypotenuse side. So 3x upon 5x. So 3x upon 5x, which turns out to be 3 by 5. Next we have to find cos theta. ठीक है, next we have to find cos theta. Cos theta क्या होगा? Adjacent theta का adjacent upon hypotenuse, adjacent upon hypotenuse, 4x upon 5x.
Four x upon five x, x x cancel, which turns out to be four by five. Great. Now we have to find third one. ठीक है, next we have to find cot square theta minus cosec square theta. चलो कॉट, कॉट निकालते हैं। कॉट क्या होता है? Adjacent upon opposite, four x upon three x, four x upon three x हो जाएगा, four x upon three x डाल देते हैं, चलो the whole square minus cosec square theta. Cosec होता है hypotenuse, sorry hypotenuse upon opposite, cosec होता है hypotenuse upon opposite, five x upon three x, so it's gonna be five x upon three x the whole square. X x cancel, x x cancel, यहाँ पे सिक्सटीन बाय नाइन और यहाँ पे twenty five by nine, which turns out to be minus nine by nine, which is minus one. Okay, got it. And now next we have to find last one, fourth वाला हमें क्या फाइंड करना है? फोर्थ वाला हमें फाइंड करना है four cos square theta minus three sine square theta plus two. Okay, let's find this. Four, what is cos theta? Cos theta हमने पहले निकाला था फोर बाय फाइव, डायरेक्ट सब्स्टिट्यूट कर देता हूँ, four by five the whole square minus three, sine theta भी हमने पहले निकाला था three by five, three by five the whole square plus two. Now four, four का स्क्वायर हो जाएगा sixteen upon twenty five minus three, यहाँ पे भी थ्री का स्क्वायर हो जाएगा nine upon twenty five plus two. Now let's calculate this. यहाँ पे ये हो जाएगा सिक्सटी फोर अपॉन ट्वेंटी फाइव, ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव और ये हो जाएगा प्लस टू। क्या कहते हो, सिक्सटी फोर माइनस ट्वेंटी सेवन कितना होगा? थर्टी फोर और थर्टी सेवन होगा I guess, right, thirty seven, fifty seven, हाँ thirty seven by twenty five होगा। सो इसको यहाँ पे कंटिन्यू करता हूँ, ये होगा thirty seven by twenty five plus two. और यहाँ पे दोस्तों एलसीएम ले लो, सही जा रहा हूँ ना मैं, कुछ गलत तो नहीं हो गया? आ, नहीं सब सही तो लग रहा है यार, हम्म, ठीक है। सो, एलसीएम ले लेते हैं। So thirty seven plus fifty upon twenty five which is eighty seven upon twenty five. This should be the answer, ठीक है, if not any calculation mistake this would be the final answer, eighty seven upon twenty five. Great, आगे बढ़ते हैं। Question number fourteen, seventeen cos theta is equals to fifteen दिया हुआ है, बहुत ईजी है। Find the value of this, ठीक है, कॉस थीटा की वैल्यू दी और इसकी वैल्यू पूछी है, वापस वही थ्री स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। तो चलो पहले क्वेश्चन में क्या दिया उसको लिखते हैं। क्वेश्चन में दिया है, अ, seventeen cos theta is equals to fifteen, numbers को उस तरफ भेज दो तो कॉस थीटा हो जाएगा फिफ्टीन अपॉन सेवनटीन, और हम अभी एक ट्राइंगल बनाएँगे ए बी सी, ठीक है, उसमें किसी थीटा मार्क करेंगे, ठीक है, और इस ट्राइंगल के हिसाब से बताओ कॉस थीटा क्या होगा। कॉस थीटा होगा एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेन्यूज, मतलब B C upon A C which is fifteen by seventeen. अब let the common multiple be x, तो दोस्तों बी सी हो गया फिफ्टीन एक्स और ए सी हो गया सेवनटीन एक्स, ये हो गया फिफ्टीन एक्स और ये हो गया सेवनटीन एक्स। तो चलो अब हम इस राइट एंगल ट्रायंगल में पाइथागोरस लगा के ए बी निकाल लेते हैं और फिर सम चालू करेंगे, ठीक है। तो चलो so by in so in right angle triangle A B C by Pythagoras theorem I can say A C square is A B square plus B C square. A C कितना दिया है? 17 का square which is 289 x square. A B मुझे निकालना है और बी सी स्क्वायर दिया है 225 इंटू एक्स स्क्वायर। चलो ये माइनस में आ जाएगा, सो 225 में से ये जाएगा तो I guess 64 x square आएगा which is A B square, और यहाँ से दोस्तों ए बी आ गया एट एक्स, तो ये एट एक्स आ गया। I hope it's visible right, मैं जो लिख रहा हूँ कुछ हद तक, हाँ ये एट एक्स आ गया। अभी क्या करें, बस तीनों साइड मिल गई। अब क्या फाइंड करना है, देखो हमें फाइंड करना है tan theta plus two sec theta. चलो tan theta क्या होता है डायग्राम में देखो, tan theta होता है opposite upon adjacent, eight x upon fifteen x, eight x upon fifteen x plus two sec theta क्या होता है hypotenuse upon adjacent, seventeen x upon fifteen x, seventeen x upon fifteen x, x x cancel, हाँ क्या कैंसिल कर दिया मैंने, एक्स एक्स कैंसिल, आंसर आ जाएगा एट अपॉन फिफ्टीन यहाँ पे, और ये भी कैंसिल आ जाएगा थर्टी फोर अपॉन फिफ्टीन, मिला के हो जाएगा फोर्टी टू अपॉन फिफ्टीन, जो कि थ्री के टेबल में थ्री ट्वेल्व जा, हाँ थ्री फोर्टीन जा अपॉन, ठीक है थ्री से कैंसिल करेंगे, रिड्यूस करेंगे, सो थ्री टाइम्स फाइव, थ्री फाइव जा, थ्री फोर्टीन जा, तो आंसर आ गया फोर्टीन बाय फाइव, ठीक है। सो ये तो वही सम था यार जो पहली एक्सरसाइज में करा हुआ था कि कॉस थीटा दिया हुआ है और बाकी सब निकालो। Very easy, three steps, triangle बनाओ, कॉमन मल्टीपल लो, रेशियो लिख के, और फिर पाइथागोरस लगा दो, that's it. Next question now, इसमें भी कुछ इस तरीके की वैल्यू थी, क्या दी हुई पहले वो देखो। हमें दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है five cos theta minus twelve sine, sorry theta नहीं, ए बोला है एंगल को, five cos A minus twelve sine A is equal to zero, ये दिया हुआ है। बताओ क्वेश्चन में इसको खाली इतना देख के बताओ क्या करूं, टेल मी क्या करूं, बोलो। ये माइनस ट्वेल्व ए को उधर भेज दो, सिंपल।
तो ये लिखो यहाँ पे five cos A is equals to twelve sine A. अब ये आने के बाद तो ये सम पिछले सम की तरह हो गया, जहाँ पे हमें ये दिया गया था four sine theta equals to three cos theta. Trigonometry साथ में नंबर्स अलग, ट्रिग्नोमेट्री वाले टर्म साथ में नंबर्स अलग, यहाँ पे भी वही करना है। ट्रिग्नोमेट्री वाले साथ में लो, cos A upon sine A, ठीक है, इज इक्वल्स टू में ट्वेल्व अपॉन फाइव, और cos A upon sine A होता है cot A, sine A upon cos A होता है टेन ए। ये एक उल्टा है, ये cos A upon sine A है, ठीक है। तो ये cos A upon sine A है तो ये होता है कॉट ए, जो कि होता है ट्वेल्व बाय फाइव, ठीक है। यहाँ पे एक राइट एंगल ट्रायंगल बना लो, राइट एंगल ट्रायंगल बना दो, ये ए है, ये बी है, ये सी है, और इस एंगल की बात चल रही है, ए एंगल बोला है ना, ए एंगल, ठीक है। और कॉट दिया हुआ है, बताओ कॉट क्या होता है? कॉट होता है adjacent side upon opposite side, ठीक है। तो मैं लिख रहा हूं यहाँ पे, ये होता है A B upon B C twelve by five, और फिर let the common multiple be x कर सकते हैं, let the common multiple be x. A B की वैल्यू हो जाएगी ट्वेल्व एक्स, बी सी की वैल्यू हो जाएगी फाइव एक्स, और फिर हम पाइथागोरस लगाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो ए बी की वैल्यू हो गई ट्वेल्व एक्स, बी सी की वैल्यू हो गई five x. Now in right angle triangle A B C Pythagoras लगा दो, A C square equals to A B square plus B C square. So A C square की वैल्यू आ गई one forty four x square plus twenty five x square. So A C square की वैल्यू आ गई one sixty nine x square. तो दोस्तों ए सी आ गया थर्टीन एक्स, ठीक है। तो ये दोस्तों थर्टीन एक्स आ गया, क्लियर है, दिख रहा है सबको? हाँ। तो ए सी आ गया थर्टीन एक्स, ये थर्टीन एक्स आ गया, ठीक है। अब हमें क्या क्या पूछा है वो निकाल लेते हैं। चलो क्या पूछा है, we are, we are asked to find sine A plus cos A upon two cos A minus sine A. चलो इस सम के वैसे दो मेथड्स हैं, पहला लेंदी मेथड कर रहा हूं, इसके बाद एक शॉर्टकट मेथड भी बताऊंगा, शॉर्टकट मेथड ही बता लूंगा, देखो कितना ईजी है। चलो पहले साइन ए निकालो। साइन ए क्या होता है? साइन ए होगा ऑपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेनस हो गया five x upon thirteen x, five x upon thirteen हो जाएगा five upon thirteen plus cos A क्या होगा? कॉस ए होगा ए का एडजेसेंट ट्वेल्व अपॉन थर्टीन, तो लिख देता हूँ twelve upon thirteen upon two into cos A है twelve upon thirteen minus sine A है फाइव अपॉन थर्टीन। चलो इनको ऐड करो, ये ऊपर वाला हो जाएगा सेवनटीन अपॉन थर्टीन और नीचे हो जाएगा two into twelve twenty four, twenty four minus five हो जाएगा nineteen upon thirteen, thirteen thirteen cancel, answer आ गया दोस्तों सेवनटीन अपॉन नाइनटीन।
ये अपना आंसर है। अभी दोस्तों ये तो बहुत लेंदी हो गया, इसको थोड़ा एक शॉर्ट में निपटाता हूँ। शॉर्ट में मतलब यहीं पर ही दोस्तों, यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पे ही मुझे cos A upon sine A का रेशो मिला है ट्वेल्व बाय फाइव, है ना। Cos A upon sine A का रेशो क्या मिला है, ट्वेल्व बाय फाइव। तो और हम लोग को जो पूछा है उसमें भी साइन ए कॉस ए ही है, कहीं पे टेन सेक कॉट कोसेक ऐसा कुछ नहीं है, कॉट यही दिया हुआ, ठीक है। तो हम लोग ना यहाँ पे साइन ए अपॉन साइन, साइन इधर ही कॉमन मल्टीपल ले लेते हैं। अगर मैं यहाँ पे ही कॉमन मल्टीपल ले लूंगा तो यहाँ पे ही कॉमन मल्टीपल ले लूंगा, let the common multiple be x, let the common multiple be x. तो आपको पता होगा कि कॉस ए की वैल्यू ट्वेल्व एक्स आएगी और साइन ए की वैल्यू, साइन ए की वैल्यू फाइव एक्स आ जाएगी। वैसे इसके तीन मेथड्स हैं, दो नहीं तीन भी है, तीसरा भी है, तीसरा और शॉर्टकट है, ठीक है। हाल फिलहाल पहले ये सीख लो। तो यहाँ पे अभी हम डायरेक्ट सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, साइन ए की जगह पे फाइव एक्स, किसकी जगह पे twelve x, two into twelve x हो जाएगा twenty four x minus five x, ये हो गया सेवनटीन एक्स, ये हो गया नाइनटीन एक्स, ये कैंसिल, वही आंसर आया। अंडरस्टूड? बहुत बढ़िया। अभी एक और मेथड बताता हूँ, शायद आपको पसंद ना आए लेकिन अच्छा लगे, अच्छा लग गया तो बहुत अच्छी बात है। तीसरा मेथड बताता हूँ, ये देखो मेथड थ्री दिख रहा है क्या? मेथड थ्री कॉर्नर में, हाँ चलो। ये जो दिया हुआ है दोस्तों, ये जो एक्सप्रेशन है, हमें क्वेश्चन में ना cos A upon sine A की वैल्यू पता है, कितना है, twelve upon five, cos A upon sine A. ये, ये रेशो को ना, ये नंबर को साइन ए से डिवाइड कर दो, न्यूमरेटर को भी साइन ए से डिवाइड करो, डिनोमिनेटर को भी साइन ए से डिवाइड कर लो। आपको तो पता ही है, अगर अपने को टेन अपॉन, अब टेन अपॉन फोर होता है तो हम टू से डिवाइड करते हैं, टू फाइव ज़ा टू टू ज़ा। वैसे ही हम चाहें तो किसी फ्रैक्शन को साइन ए से डिवाइड कर सकते हैं। तो चलो साइन ए से डिवाइड करेंगे, sine A upon sine A हो जाएगा वन और cos A upon sine A रहेगा as it is, cos A upon sine A. यार इसको डायरेक्ट कॉट ए भी लिख सकते हैं, चाहिए तो कॉट ए लिख दो, तो मैं इसको कॉट ए लिख देता हूँ। देखो देखो क्या कर रहा हूँ, सिंपल काम कर रहा हूँ, बहुत ही सिंपल काम कर रहा हूँ। मैंने ना इसको कॉस ए से डिवाइड करने का सोचा, तो कॉस ए इसके नीचे आया, सॉरी साइन ए से डिवाइड कर रहा हूँ, इसके नीचे आ गया साइन ए, इसके भी नीचे आ गया साइन ए, इसके भी नीचे आ गया साइन ए, इसके भी नीचे आ गया साइन ए। तो ये हो गया वन प्लस ये हो गया कॉट ए अपॉन ये हो गया two cot A minus one, और कॉट ए की वैल्यू तो आपको पता है ट्वेल्व अपॉन फाइव, तो आप यहाँ पे डाल दो one plus twelve upon five two into twelve upon five minus one, LCM ले लो सेवनटीन अपॉन फाइव और यहाँ पे भी twenty four upon five minus one, LCM लोगे तो सेवनटीन अपॉन फाइव और नाइनटीन अपॉन फाइव आएगा, तो आंसर वही सेवनटीन अपॉन नाइनटीन आ गया।
ओके, तो तीन मेथड्स थे। पहला तो वही लेंथी मेथड, ठीक है, ए साइड्स ट्राइंगल बनाओ, साइड्स का रेशियो लिखो and then blah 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 continue कर लो। दूसरा था कि यहीं पर ही कॉस ए अपॉन साइन ए का रेशियो दिया है, इनका ही कॉमन मल्टीपल लेके कॉस ए को ट्वेल्व एक्स बोल दो और साइन ए को फाइव एक्स बोल दो। और तीसरा मेथड था कि जो पूछा है उसको साइन ए से डिवाइड करो, क्योंकि सब कुछ साइन कॉस में है और हम लोग को भी sine upon cos upon sine की वैल्यू पता है। अंडरस्टूड? चलो ये हमने पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, काफी काफी इजीएस्ट सम है। चलो इस सम की बारी, ये तो सेम ही है, अभी अभी हमने सम किया इसको, एग्जैक्टली सेम है। देखो क्या दिया है, three cos A is equals to four sine A. तो चलो ट्रिग्नोमेट्री साथ में, नंबर्स एक तरफ, cos A upon sine A is equals to four by three, cot A is equals to four by three. अब पूछा क्या है, कॉस ए का वैल्यू पूछा है, कोई बात नहीं, पहले एक ट्रायंगल बना लो, ट्रायंगल का नाम रखो ए बी सी, इस एंगल की वैल्यू बात चल रही है। कॉट ए दिया है, कॉट होता है एडजेसेंट अपॉन ऑपोजिट, एडजेसेंट है ए बी, ऑपोजिट है B C, is equals to four by three. Let the common multiple be x, let the common multiple be x, तो ए बी हो जाएगा फोर एक्स और बी सी हो जाएगा थ्री एक्स। लगा दो पाइथागोरस, जैसे ही आप पाइथागोरस लगाओगे you should get this A C as five x, ठीक है, ये आपको फाइव एक्स मिलेगा। ओके, आ, ठीक है, आपको ये जो ए सी है ये आपको फाइव एक्स मिल जाएगा। ओके, एक बार ये मिल गया। अब पूछो क्या पूछा है, उसने पूछा है कॉस ए। कॉस ए क्या होता है, adjacent upon hypotenuse, four x upon five x which is four by five. And second part क्या पूछा है, ये फर्स्ट पार्ट पूछा है, सेकेंड पार्ट पूछा है three minus cot square A plus cosec square A, ठीक है, three minus cot square A, cot, cot होता है, कॉट होता है, कॉट होता है adjacent upon opposite, adjacent upon opposite होता है, कॉट होता है एडजेसेंट अपॉन फोर ऑपोजिट, तो हो जाएगा फोर बाई थ्री, तो फोर बाई थ्री का स्क्वायर प्लस, ठीक है, प्लस क्या, कोसेक क्या होता है, कोसेक होता है hypotenuse upon opposite, five upon three, x x cancel हो जाएगा, मैं एक्स नहीं लिख रहा हूं, तुम्हें लिखना है, three minus sixteen by nine plus twenty five by nine, ठीक है, सबका डिनोमिनेटर एलसीएम नाइन कर लो, इसको ट्वेंटी सेवन, ये माइनस सिक्सटीन और ये प्लस ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी सेवन माइनस सिक्सटीन होता है, अ, इलेवन, इलेवन प्लस ट्वेंटी फोर होता है इलेवन प्लस ट्वेंटी फाइव होता है thirty six, thirty six upon nine हो जाएगा, फोर इज द आंसर, ठीक है, आंसर इज फोर, बहुत आसान। And the last sum today, again same question दोस्तों, जो पिछला क्वेश्चन था वैसा ही है, ठीक है। चलो क्या दिया हुआ है दोस्तों, Five cos theta is equal to six sine theta, upon में ले लो, कॉस थीटा के नीचे साइन थीटा आ जाएगा, this is six by five, ठीक है। और हम लोग को जो पूछा है वो tan theta पूछा है। ये देखो, देखो कुछ भी इसको इजी मेथड देता हूँ, ये देखो, ये देखो cos theta upon sine theta, cos theta upon sine theta होता है कॉट थीटा, कॉट थीटा दिया है सिक्स बाय फाइव। अभी फर्स्ट पार्ट ट्रायंगल वैंगल बनाने की जरूरत नहीं है, first part tan theta, cot theta अगर सिक्स बाय फाइव है तो tan theta जो होता है वो वन अपॉन कॉट थीटा होता है, बरोबर है, उल्टा होता है कॉट थीटा का। तो ये सिक्स बाय फाइव है तो ये हो जाएगा one upon six by five, मतलब फाइव बाय सिक्स हो जाएगा। फर्स्ट पार्ट तो हो ही गया। कॉट थीटा पता है तो tan theta उसका रेसिप्रोकल ही होता है, ठीक है। सेकेंड पार्ट, सेकेंड पार्ट में आपको इजी तरीका बताता हूँ, जो अपन ने थर्ड मेथड किया था, याद है थर्ड मेथड किया था यहाँ पे, इस समय मैंने तीसरा मेथड क्या बताया था, डिवाइड कर लो, डिवाइड। यहाँ पे भी आप डिवाइड कर सकते हो। किससे डिवाइड करूँ, मैं साइन थीटा से डिवाइड करता हूँ। किससे, साइन थीटा से। इस पूरे एक्सप्रेशन को साइन थीटा से डिवाइड कर लो। तो जैसे ही तुम साइन थीटा से डिवाइड करोगे तो न्यूमरेटर में दोनों के नीचे साइन थीटा आ जाएगा, इसके नीचे भी साइन थीटा आ जाएगा, इसके नीचे भी साइन थीटा आ जाएगा, इसके नीचे भी साइन थीटा आ जाएगा। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को साइन थीटा से डिवाइड किया और इससे आंसर क्या आया, आंसर आया, आंसर आया इधर, अ, ट्वेल्व, ट्वेल्व इंटू वन, ठीक है, minus three into cos theta upon sine theta होता है कॉट थीटा, और इधर भी ट्वेल्व, ये भी वन हो गया, प्लस थ्री और ये आया कॉट थीटा। वैल्यू डाल दो, twelve minus three, cot theta की वैल्यू पहले से ही पता थी आपको सिक्स बाय फाइव, तो यहाँ पे सिक्स बाय फाइव सब्सटीट्यूट कर लो, और यहाँ पे भी twelve plus three into six by five substitute कर लो। तो दोस्तों यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे आ रहा है twelve minus twelve minus eighteen by five upon twelve plus eighteen by five. चलो एलसीएम ले लो, ट्वेल्व फाइव ज़ा sixty, sixty minus eighteen, sixty minus eighteen, sixty minus eighteen होता है forty two, forty two by five. यहाँ पे भी, यहाँ पे भी देख लो, ट्वेल्व फाइव ज़ा sixty, sixty plus eighteen, seventy eight by five, five five cancel, और आंसर आ रहा है दोस्तों, आंसर आ रहा है forty two by seventy eight, two twenty one ज़ा, टू थर्टी नाइन ज़ा, और थ्री थ्री सेवन ज़ा, थ्री थर्टीन ज़ा। तो आंसर आ गया दोस्तों सेवन बाय थर्टीन, ठीक है। तो जो तीसरा मेथड था कॉस थीटा से डिवाइड करना, वो फिर से इस सम में कवर अप किया था कि वो जब से आसान है तो मैंने सबसे आसान लगा तो मैंने वो कर दिया। या आपको अगर सेकंड मेथड इजी लगा तो cos theta upon sine theta लेके let the common multiple भी एक्स कर लो, ठीक है। आप let the common multiple भी एक्स कर लो, यहाँ पे आपका काम हो जाएगा दोस्तों। ये भी अच्छा मेथड है, let the common multiple भी एक्स कर लो तो कॉस थीटा की वैल्यू सिक्स एक्स बोल सकते हो और साइन थीटा की वैल्यू फाइव एक्स बोल सकते हो, और सीधा आंसर में सब्स्टिट्यूट कर लो, ठीक है। कैसे, ट्वेल्व इंटू साइन थीटा की जगह पे लिख दो फाइव एक्स minus three into six x, ठीक है, इधर भी twelve into five x plus three into six x, तो ये हो जाएगा sixty x minus eighteen x और ये हो जाएगा sixty x plus eighteen x. जो भी आपको आसान लग रहा है वो मत सम कर सकते हो। Forty two x upon, upon seventy upon seventy eight x, x x cancel, ठीक है, forty two upon seventy eight और डिवाइड कर लो, क्या करेंगे, सिक्स सेवन ज़ा सिक्स थर्टीन ज़ा, तो वही answer seven by thirteen answer आया हुआ है। क्वाइट एन ईजी सम। आई बात समझ में? बढ़िया। So I guess, uh, this, this completes your this 22 chapter. And जहाँ पे भी आपको नहीं समझे वीडियो को पॉज करके रिवर्स में वापस थोड़ा पीछे लेके देखा करो। So again I chose this sum, ये सम तीस चार बार किया है, ये इसलिए हमने सम तीन चार बार किया क्योंकि तीन मेथड्स थे। एक तो सिंपल मेथड हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था, दूसरे दो मेथड बताए और वो दोनों यहाँ पे वापस अप्लाई करके दिखाया। तो चलो दोस्तों, ऑल the best.